Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ baingan ka bharta, वो भी बिल्कुल इजी और पंजाबी स्टाइल में। बहुत ही इजी वे में मैंने इसे बनाया है, आप इसे आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की रेसिपी की। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बैंगन लिया है, लगभग 500 ग्राम का ये बैंगन मैंने यहाँ पे लिया है और इसे हम थोड़ी-थोड़ी जगह छोड़ के कट लगा लेंगे ताकि हमें पता चल सके कि ये बीच में से ख़राब तो नहीं है। कट लगाने के बाद हम इसे ऑयल के साथ ग्रीस करेंगे। ऑयल से ग्रीस करने का फ़ायदा ये है कि इससे बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है आपके भरते में, तो आप इसे ऑयल के साथ ग्रीसिंग ज़रूर करें। तो अब हम इसे गैस पे पकाएंगे। यहाँ पे हमने हाई फ्लेम पे ये बैंगन भुनने के लिए रख दिया है और इसकी साइड्स पलटते हुए हम इसे भूनेंगे। लगभग पाँच से छः मिनट लगेंगे हमें ये एक बैंगन भूनने में। आप देख रहे हैं कि ये धीरे-धीरे पकना शुरू हो चुका है। ऐसे ही हम इसे हिलाते हुए भूनते रहेंगे। अब आप देख रहे हैं पाँच से छः मिनट बाद ये जो बैंगन है ये भुन चुका है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसका सारा छिलका हम धीरे-धीरे करके निकाल देंगे। आप चाहें तो इसे धो भी सकते हैं, लेकिन धोने से क्या है कि इसका जो फ्लेवर है वो कम हो जाएगा। मैं इसे आज एक स्मोकी फ्लेवर के साथ बनाना चाहती हूँ, तो इसलिए मैं इसे धो नहीं रही हूँ। मैं ऐसे ही इसका छिलका निकालूंगी। छिलका निकालने के बाद हम इसे थोड़ा सा वॉश करेंगे, बिल ज़्यादा नहीं करेंगे, ताकि ये जो इसका ब्लैक स्किन है ये साफ़ हो जाए। थोड़ा सा धोने के बाद मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। अब हम इसे मैश करेंगे। मैशर की मदद से हम इसे धीरे-धीरे ऐसे ही दबाते हुए मैश कर लेंगे। अब आप देख रहे हैं कि ये अच्छे से मैश हो चुका है। अब हम इसे साइड पे रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है और उसमें मैं दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हींग। इसे मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच कटा हुआ लहसुन और एक चम्मच कटा हुआ अदरक। और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके साथ ही मैंने इसमें डाला है एक कप कटा हुआ प्याज। और इस प्याज को हमें बहुत ही अच्छे से भूनना है, तभी जो, जो हमारी सब्ज़ी है वो अच्छी बनेगी। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि जो प्याज है वो बहुत अच्छे से भूनना है हमें। आप देख रहे हैं कि जो प्याज है वो धीरे-धीरे गोल्डन कलर में होना शुरू हो चुका है।
बस दो से तीन मिनट में ही ये जो हमारा प्याज है ये भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए टमाटर। ये एक कप मैंने यहाँ पे कटे हुए टमाटर लिए हैं और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ऐसे ही चलाते हुए हम भून लेंगे। इसे बीच बीच में हम ऐसे ही मैश करते रहेंगे ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो जल्दी मिक्स हो जाएं प्याज में। बहुत ही अच्छे से हमें ये मसाला भूनना है। लगभग चार से पाँच मिनट में आपके जो जो प्याज और टमाटर हैं वो अच्छे से भुन जाएंगे। अब आप देख रहे हैं कि जो हमारे टमाटर हैं वो धीरे धीरे सॉफ्ट होने शुरू हो चुके हैं और जो हमारा मसाला है वो भी अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच कटी हुई हरी मिर्च और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ही गरम मसाला और आधा चम्मच धनिया पाउडर। और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं तब मैं इसमें ऐड करूँगी जो हमने बैंगन मैश करके रखा था, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख रहे हैं कितना अच्छा कलर लग रहा है इस बैंगन के भरते का। बिल्कुल पंजाबी स्टाइल हमारा ये बैंगन का भरता बना है और देखने में भी बहुत ही अच्छा कलर लग रहा है। ये इसीलिए ये कलर इतना अच्छा लग रहा है क्योंकि हमने जो मसाले हैं वो बहुत ही अच्छे से भूने हैं। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि जो मसाले हैं प्याज टमाटर वो आप अच्छे से भूनें। अब हम इसे ढककर लगभग एक से दो मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब आप देख रहे हैं कि कितना अच्छा इसका कलर आया है। बहुत ही बढ़िया ये हमारी रेसिपी बनी है बैंगन के भरते की। और अब हम इसे गार्निश करेंगे कटे हुए हरे धनिए से और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये जो हमारा baingan ka bharta है बिल्कुल पंजाबी स्टाइल में ये बन के तैयार है। तो I hope आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.